अबी के सब्सक्रांगे में जोभी हम लोग स्मार्ट फॉन लेते हैं तो उसमें कि वह लोग इसमाल हम लोग को म prett I'll लेकिन हम लोग उसको पता नहीं होता हम लोगे कैसे यूज कर सकते हैं क्या होता कि जब भी हम लोग फोन अपना आउन कर्ते हैं चाहिए कोई भी अस्मार्फ़ुन जो अभी के सब्सक्रान मुग ले रहे हैं वहां पर आपको बटन दिखते हैं तो जब बटन देखते हैं वहां पर यह नहीं हुआ क्यों आपका full screen display हो गया तो उस बटन को बंद करके कैसे आप full HD display यूज कर सकते हैं full screen display यूज कर सकते हैं आज के वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा उस setting के बारे में जो setting करने के बाद आप एक दम से अपने phone का full screen display यूज कर सकते हैं दो सबसे पहले मैं आपको अपने phone में करके दिखा दे रहाई हूं कैसे आपको उसको enable करना है कि सेटिंग में जाना है और कौन से शेटिंग में जा good-name उने तो सबसे पहले क्या करना है आपको SH datas सेटिंग में जब आप जाएगा तो आपको यहां पे यह option मिलता है additional content यहां लेज़ आपको सो कर रहा है कि यह कैसे चल रहा है ठीक है अब यह हम लोगों को चलाना सिखना होगा या अगर आप जब इसको करेंगे तो खुद बखुद पता चल जाए कि कहां से बैट कर सकते हैं कहां पर इसका यूज को सकता है कहां पर नहीं तो अभी जो मेरे फोन में है वो बट का option आ जाता है यह पिर आप उसको नहीं सीखना चाहते हैं आप जांते हो तो यहांप नौटीकर दिए और नोटिफिकरशन आप अगर बार बार नहीं देखना चाहते हैं तो अब मैं इसको आसानी के साथ बैक करके बाहर आ सकता हूं और यहां पे जो नीचे बटन दिखता है आपको कोई बटन यहां पर नहीं दिखेगा आप देख रहे होंगे कि मेरा जो पूरा डिस्प्लेय फूल स्कीन हो गया है तो ऐसे ही आपको सेटिंग करके और वहां पे एडिशनल सेटिंग में जाईए और अराम से फूल स्कीन डिस्प्लेय को आप कर सकते हैं एक और चीज़ जो अगर बटन में हम लोगो यहां पर दिएगा तो आपका हो जाता है और अगर आपको एसे ही चलाना है चयना फोड़ाए शी हमें करके चलाए कर that और पूल स्कीन हो कि हमें और अगर आपको इस बीवारे में नहीं पता है तो आप यहां से अर अरॉज कर करके पिर्फ एंट शॉजे जो जो समचानी मैं के लिमान।